Hello students, formulator में आप लोग का स्वागत है। आज हम जो PYQ देखने जा रहे हैं, ये हमारा PYQ section होगा। ओके, 2022 का। ओके, ये हमारा PYQ है 2022 computer science fourth sem and paper जो आपका जो सब्जेक्ट है वो Computer Organization and Architecture, जिसको शॉर्ट में कोआ बोलते हैं। ठीक है, कौआ नहीं, कोआ, Computer Organization and Architecture. ये सब, ये जो सब्जेक्ट है, पहले इस पे हम एक ओवरव्यू, एक समरी जान लेते हैं। ये एक, एक इंपॉर्टेंट पेपर है, Computer Organization and Architecture and computer architecture दोनों के सिलेबस में बहुत डिफरेंट होता है। सीएस वाले को कोआ पढ़ना है, Computer Organization and Architecture, and बाकी, अ, अदर जो ब्रांचेज हैं जैसे डबल ई हो गए या ट्रिपल ई हो गए, उनमें कंप्यूटर आर्किटेक्चर भी है और एक, अ, किसी और एक ब्रांच में Computer Organization and Architecture भी है। तो थोड़े से अंतर होते हैं हर एक के सिलेबस में, लेकिन आर्किटेक्ट, कंप्यूटर आर्किटेक्चर जो होता है वो टोटली आपका हार्डवेयर बेस्ड होता है, आर्किटेक्चर बेस्ड होता है। लेकिन जहां पे कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट आ जाता है उसमें कुछ पार्ट सॉफ्टवेयर के भी आ जाते हैं। ठीक है, खैर अब हम चलते हैं क्वेश्चंस पे। ये आपका 2022 का क्वेश्चन पूछा हुआ जो AQ के अनुसार के या BU के अनुसार जो आपका सिलेबस है उसके पे बेस्ड जो आपका क्वेश्चन 2022 में Computer Organization Architecture में पूछा गया था उस पे हम चलेंगे। हम इसका दो सेशन हम लेके चलेंगे। पहले मैं इसे क्लियर कर देता हूं। पहला सेशन आपका ऑब्जेक्टिव का रहेगा, जो आपका 10 ऑब्जेक्टिव रहता है जिसमें सात डील करना रहता है। उसमें आ, मैं फर्स्ट पार्ट में उसे लेके चलूंगा, फिर सेकंड पार्ट जो होगा वो आपका लॉन्ग क्वेश्चंस का होगा, जो क्वेश्चन नंबर 2 से लेके 9 तक रहता है। ओके, तो चलिए ऑब्जेक्टिव सेक्शन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि क्या क्वेश्चंस आपके यूनिवर्सिटीज ने पूछा है। ओके, टन टन स्टार्ट। तो पहला क्वेश्चन है, चूज, पहला जो आपका पार्ट रहेगा क्वेश्चन नंबर 1 का, choose the correct answer of the following any 7। 10 में कोई भी 7 आपको बनाना, ये ध्यान रखना, ये नहीं कि 10 बना के आ जाइएगा, बहुत सारे बच्चे करते हैं।
अब है क्वेश्चन नंबर एक क्या कहता है कि 8 bit encoding format use to store data in computer is. जब यहाँ पे 8 बिट का काम आ जाता है, 8 बिट इनकोडिंग का आ जाता है, यानी 8 बिट 8085 आर्किटेक्चर अगर आप माइक्रो प्रोसेसर देखोगे तो वो 8 बिट पे ही बेस्ड सारे थे। तो 8 bit encoding format use to store data in a computer. अब डेटा में 8 बिट का जो डेटा स्टोर होना है, इनमें से कौन उसको हेल्प करता है, ठीक है। तो आप बेसिक बातें जानते होंगे कि अगर इस क्वेश्चंस को देखें तो 8 bit encoding format use to store data in computer is, यहाँ पे तो मैंने आंसर लिख बता दिया है कि इसका आस्की होगा, आस्की 1 और 2 नहीं, आस्की, ठीक है। American standard code for information interchange, ये आस्की होता है। तो इसका मेन पार्ट क्या था, आस्की क्या करता था? आस्की वैल्यू आप अगर किसी का अगर जानते हो, मान लो ए हम लिखते हैं, ए का आस्की वैल्यू 65 होता है, ठीक है, ए का आस्की वैल्यू क्या होता है, 65 होता है। तो चूंकि ये ए जो लिखते हैं इसको कन्वर्ट ये होता है ना, ये इनकोड होता है, इनकोड करना यानी उस बीट में इनकोड करना कि यूजर ने क्या दिया। और अगर हम इसे इनिशियल शुरुआत से देखें, जब 8085 1972 के लमसम का पार्ट अगर हम देखें तो वहां पे 8085 माइक्रो प्रोसेसर जो 8 बिट बेस्ड था, वो डेटा को या कंप्यूटर में स्टोर करने के लिए जो डेटा में क्या इंप्लीमेंट होता था, तो वो आस्की बात है, ठीक है। तो ये क्या करता है, हर एक डेटा का इसमें क्या जो एक इम्प्लीमेंट किया गया कि हर एक जो हम एंट्री करते हैं कीबोर्ड के थ्रू, चूंकि जो कीबोर्ड से हम एंट्री करेंगे वही डेटा होता है, उसी का इनकोडिंग होता है, ठीक है। और भी कोई भी चीज हो तो उसका इनकोडिंग का नहीं है, चूंकि डेटा का इनकोडिंग होता है। तो डेटा को इनकोड करने के लिए आस्की बनाया गया, ठीक है, आस्की नाम का एक सॉफ्टवेयर को तैयार किया गया, ओके। ये हमारा एक हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर दोनों बेस्ड ये काम करता है। ये कर्नल पे ज्यादा डिपेंडेंट है, ये कर्नल ऑपरेटिंग सिस्टम जो कर्नल है वो यहाँ पे बहुत ज्यादा यूज होता है। कर्नल का काम हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों के बीच के लिए होता है, ठीक है। तो आस्की अगर किसी का हम आस्की अगर जान लेते हैं, जैसे ए कैपिटल ए का हमने 65 दिया, उसी तरह अगर हम एंटर की का जाने तो एंटर हम प्रेस करते हैं तो उसका क्या होता है, 13 होता है आस्की वैल्यू। उसे स्पेस का 32 होता है, एस्केप का 28 होता है। इस तरह से सारे जो हाईलाइटेड कीवर्ड हैं, जैसे की हैं, उनका हम याद करते हैं। बाकी है तो बहुत सारे 104, 110 के करीब की होते हैं कीबोर्ड में, लेकिन हम जो फेमस हैं उनका हम ज्यादातर याद याद रखते हैं, क्योंकि स्पेस, एंटर, एस्केप इन सब का यूज ज्यादा होता है। तो ये 13 अगर हम जान लेते हैं तो ये ए सिक्सटी फाइव का मतलब क्या हुआ कि अब इसका 65 का क्या होगा, बाइनरी कन्वर्जन होगा। आप नंबर सिस्टम पढ़े होंगे कि बाइनरी कन्वर्जन कैसे होता है। तो इसे हम बाइनरीज में जब 2 से हम डिवाइड करेंगे और इस साइड जो जो उसका वैल्यू आते चला जाएगा, जो 1 और 0 में रहेगा, वो यहाँ पे क्या होगा, काम होगा। और अगर हम इस पे देखें कि आ, 2 से अगर हम लगाएं तो बत्तीस दुना चौसठ होगा, पैंसठ तो कटेगा नहीं, तो यहाँ पे क्या हो गया, नहीं, बत्तीस दुना चौसठ, यहाँ पे एक बच रहा है, यहाँ पे फिर लगाएं सोलह दुना बत्तीस, यहाँ क्या हो गया, जीरो हो गया। फिर हम लगाएं दो आठ सोलह, फिर जीरो लगाएं चार, फिर जीरो हुआ, फिर दो दुना चार, फिर जीरो हुआ, और फिर वहां पे क्या होगा, कट जाएगा, वहां वन बच जाएगा। तो क्या हुआ, ये ये जो इसका one zero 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 one, ये जो इसका बाइनरी वैल्यू होता है, तब पता चलता है कि यूजर ने ए प्रेस किया है। ठीक है, इस तरह से ये इसका बाइनरी कन्वर्जन होता है। इसी तरह बी का 66 होगा तो आप 66 का बाइनरी आप निकाल के देख लो। तो इस तरह से निकलते निकलते में हर एक वैल्यू का जो कोडिंग इनकोडिंग होता है डेटा का 8 बिट में, या फिर अब जो भी बिट का आपका <coughs> बिट का माइक्रो प्रोसेसर होगा उसके अनुसार उसका कन्वर्जन होता है। तेज, जितना फास्ट जितना बिट का होगा उतना तेज आपका कन्वर्जन होगा। तो यहाँ पे 8 bit encoding format use to store the data in computer वो आस्की करता है। ठीक है, ओके। तो इसका सही आंसर वन, क्वेश्चन नंबर 1 का ए का पहला होगा 1। ओके, 2 क्या है, the bus use to connect the monitor to the CPU. अब यहाँ पे बहुत सारे चीज आप देखते होंगे कि ये लैपटॉप में आप नहीं देख, लैपटॉप के अंदर जो वायर से कनेक्टेड होते हैं उसमें भी पीसीआई होता है। ठीक है, बिना पीसीआई का तो कोई सीपीयू और मॉनिटर का कनेक्शन नहीं होता है। क्योंकि पीसीआई में क्या होता है, आप एक पोर्ट ऐसा तरह का देखोगे जिसमें ये इस तरह का पोर्ट बना रहता है और यहाँ से वायर होते हैं, और इसमें ये जो पिन छोटे-छोटे छिद होल होते हैं, ठीक है, और वो आपके सिस्टम में कनेक्ट होते हैं, जो वीजीआई केबल जिसको भी हम वीजीआई भी बोल सकते हैं।
तो बस यूज, कौन सा बस, यानी पेरिफेरल जो पीसीआई है, पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट बस जो जिसको हम बोलते हैं, वो कौन सा बस जो use to connect the monitor CPU से मॉनिटर में कनेक्ट होता है, तो उस वायर को क्या कहते हैं? उस वायर को पीसीआई बस कहते हैं। ठीक है, चूंकि सिस्टम में जितने भी वायर हैं सारे बस के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, ट्रक नहीं समझिएगा, बस है। ओके, तो बस कहने का मतलब यहाँ पे आप कोई भी बस को यूज करो, एड्रेस बस आएगा, डेटा बस आ, आ जाएगा, ठीक है। फिर पेरिफेरल में जितने भी और भी बसेज हैं जिसमें पीसीआई बसेज हैं, S C I, S C S I bus है, मेमोरी बस है, रैम बस है, ये जितने भी हर एक वायर हार्डवेयर से वायर के थ्रू कनेक्शन होता है वो सारे बस के रूप में होते हैं, जिसे हम बस बोलते हैं। ओके, तो सीपीयू से जो मॉनिटर्स में कनेक्शन होता है वो बस कौन सा कहलाता है? तो पीसीआई बस। तो यहाँ पे ये नॉर्मल है, बहुत हल्का ऑब्जेक्टिव है, ये रिपीट होने का चांस भी नहीं है। इसके पहले वाला जो ऑब्जेक्टिव है ये मे भी आ सकता है, या इसको क्वेश्चंस को हम अगर पलट भी दे या फिर अलग से पूछे तो ऑप्शन तो यही रहेगा। सी क्वेश्चन नंबर वन का सी क्या कहता है? The alternate way of writing, the alternate way of writing the instruction add hash five and R one is, इस हैश फाइव एंड आर वन को और किस तरीके से लिखा जा सकता है? ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्या कह रहा है, इंस्ट्रक्शंस के लिए कह रहा है, the alternate way of writing the instructions. तो यहाँ पे ये क्या होगा, पहला वाला अगर हम देखें तो add R and R one दोनों को अलग अलग कोट में दिया गया है, तो इसलिए वो अलग इंडिकेशन है, ये यहाँ पे अलग इंडिकेशन है। ठीक है, यहाँ जो दे रहा है ऐड आई इंस्ट्रक्शन फाइव और आर वन, ये वाला पार्ट जो है चाहे आप इस तरह से लिखें या इस तरह से लिखें, दोनों काम एक ही होगा। ठीक है, काम क्या होगा कि आर वन रजिस्टर पे आर वन नाम का जो रजिस्टर्स है वो वहां पे वैल्यू जो एड्रेस जो फाइंड होगा वहां पे फाइव हमारा पुट हो जाएगा। यानी आर वन रजिस्टर्स कहीं पे हमारा है तो उस जगह पे आप फाइव को पुट कर सकते हो। ठीक है, ऐड कर रहा है यानी उसमें ऐड इनपुट कर दीजिए। ये मेनोमोनिक टाइप का वर्डिंग होता है जो असेंबली लैंग्वेज के लिए यूज होता है। ठीक है, ये आप हाई लेवल या लो, ये लो लेवल टेक्निक कह सकते हैं, लेकिन ये हाई लेवल पे यूज नहीं होता। ये असेंबली प्रोग्रामिंग जब हम करते हैं तो ये ऐड मूव ठीक है, ये स्वैप इन सब का यूज होता है। तो इसका अल्टरनेट वे जो होगा वो option number two, option number two जो है add I five R one, यानी I for inter instruction. Okay, 1 का D, the instruction fetch phase ends with. अब जब इंस्ट्रक्शन फेज, इंस्ट्रक्शंस कहाँ फेज होता है, कहाँ पे उसे फाइंड किया जाता है, माइक्रो प्रोसेसर इंस्ट्रक्शंस कहाँ देखने जाता है, तो रैम पे, ठीक है, रैम से ही वो इंस्ट्रक्शंस को लेता है। क्योंकि हम जो इंस्ट्रक्शन देते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल वो रैम पे ही जाता है। अब माइक्रो प्रोसेसर इंस्ट्रक्शंस को, डेटा को, क्यू को, क्यू में कौन सा प्रोसेस है वो कहाँ से लेने जाता है, तो रैम से लेने जाता है। तो placing the data from the address in M A R into M D R, ठीक है। सेकेंड जो हमने, अ, अ, पुट करके रखा हुआ है, इसका मतलब placing the address of the data into M A R, completing the execution of the data and placing its storage address to into MAR, decoding the data in MDR and placing it in IR. ये यहाँ पे कुछ नहीं, चूंकि थर्ड ऑप्शन जो कह रहा है कि completing the execution, after execution instructions को क्यों फाइंड हम करने जाएंगे, तो ये यहाँ पे साफ हट जाता है। डिकोड यहाँ पे करना नहीं क्योंकि फेच करना है, बस हमें इंस्ट्रक्शंस को देखना है। फर्स्ट ऑप्शन क्या कह रहा है, placing the data from the address in M A R into M D R, तो एम ए आर एम डी आर का यहाँ पे कोई काम नहीं होगा, क्योंकि हमें फेच करना है इंस्ट्रक्शंस को, तो placing the address of the data, क्योंकि जहां पे कहां पे वो इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है, कहां पे वो इंस्ट्रक्शंस हैं उसका एड्रेस तो हमें फाइंड करना होगा ना। जब एड्रेस अगर मिल जाएगा तो वो इंस्ट्रक्शंस भी मिल जाएगा। क्योंकि आप अगर किसी चीज को खोजने जाओगे तो आप सामान को खोजने जाओगे या सामान वो कहाँ पे है पहले उसका पता लगाओगे, ठीक है। बात को समझना है नॉर्मली कि किसी इंस्ट्रक्शंस को, यहाँ इंस्ट्रक्शंस क्या हुआ, एक प्रोसेस हुआ, यहाँ कोई काम हुआ, आपको अगर कोई दे कि यहाँ पे इसको फेच करो, अरे फेच करना है तो कहाँ पे, हमें एक लोकेशन में एड्रेस पता हो तो वो आसानी से हो जाएगा। तो सबसे पहले हम उस एड्रेस को फेच करेंगे तो आसानी से वो काम हमारा हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे जो है ऑप्शन नंबर 2 जो कह रहा है कि placing the address of the data, placing the address of the data into MAR. Okay, address place करना है कहाँ पे, तो एड्रेस बस जो है मेमोरी एलोकेशन रिसोर्स हमारा होता है उस जगह पे हम यहाँ पे एड्रेस को फेच कर देंगे, यानी उसे प्लेस कर देंगे। एड्रेस अगर प्लेस हो गया तो हमें इंस्ट्रक्शंस भी मिल जाएगा। ओके, तो इसका 1 का डी का आंसर क्वेश्चन नंबर 1 का डी का ऑप्शन नंबर 2 होगा। ओके, जो कि यहाँ मैंने लिख दिया है।
वन का E, for converting virtual address into the physical address the programs are divided into pages. Normally ये सो सिंपल काम है, सिंपल है। वर्चुअल को अपन फिजिकल एड्रेस में अगर हम करेंगे, चूंकि वर्चुअली हमारा टेम्पररी एक एड्रेस होता है, ठीक है, और उसे हम टेम्पररी अगर को-, कोई है और उसे हम परमानेंट अगर हम कहीं फिक्स करना चाहते हैं तो किसे करेंगे, पेज को ही करेंगे ना, फ्रेम तो रहेगा ही नहीं या सेगमेंट तो रहेगा नहीं। तो फ्रेम एंड सेगमेंट को बिना फेच किए या बिना हम जाने कि पेज हमारा क्या है, तो पेज हम वो पेज होता है जहां पे हम कोई चीज पुट करते हैं, कोई डेटा हम डालते हैं, ठीक है। फ्रेम तो हुआ जो पेजेस के अंदर, फ्रेम अन-, के अंदर पेजेस बहुत सारे हो सकते हैं, सेगमेंट अलग-अलग फ्रेम्स का हो सकता है, ब्लॉक अलग पार्ट है, लेकिन जो एड्रेसिंग होता है वो किसका होगा, जिसपे कोई वर्क हो। तो यानी पेज का ही virtual address into the physical address में जब उसे हम कन्वर्ट करेंगे तो किसे करेंगे, तो वो पेज होते हैं। और पेज ही हमारा वर्चुअल एड्रेस में जाता है। पेज रिप्लेसमेंट होना, डिमांड पेज होना या पेज फॉल्ट होना, ये सब सब पेजिंग से रिलेटेड वर्क होते हैं। ओके, तो यहाँ पे ये हमारा जो, अ, ऑप्शन होगा वो option number one, one question number one का ई का ऑप्शन नंबर वन होगा, पेजेस। ओके, ये आसान है, इसे आप नॉर्मल समझिए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी नहीं होगा, ये नॉर्मली आप इसे समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं। वन का F, the transfer of large chunks of with involvement of the processor is done by transfer of large data. Large chunk मतलब लार्ज ग्रुप्स ऑफ डेटा जो हमारा होता है, वो जो इन्वॉल्वमेंट होता है प्रोसेसर जो डन मतलब जो प्रोसेस को कंट्रोल करना या प्रोसेस को, आ, एलोकेशन करना, प्रोसेस को डायनेमिकली कैसे हम हैंडल करेंगे, तो वो चीज हम हमारा होता है डीएमए कंट्रोलर जो होता है, या डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस इसे बोलो या, या डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन बोलो। चूंकि ये डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन का कंसेप्ट नहीं है, चूंकि ये रन टाइम में कोई डेटा का इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, यहाँ पे एलोकेशन का काम आ रहा है, यानी डायरेक्ट मेमोरी एक्सेसिंग का काम आ रहा है। जब लार्ज चंक है डेटा, कैसे हम प्रोसेसर उसे हैंडल करेगा, तो ये DMA controller, direct memory access controller, dynamic memory allocation controller. तो इसे हम यहाँ पे डीएमए कंट्रोलर जो डायरेक्ट मेमोरी एक्सेसिंग का काम करता है, मेमोरी से डेटा को, अ, प्रोसेस को एक्सेस करना एंड प्रोसेसर के थ्रू उसे कंप्लीट कराना, इसका वन।
The computer architecture aimed at reducing the time of execution of the instruction. तो दो टाइप का कंप्यूटर सिस्टम हमारा हमारे मार्केट में आया। एक है CISC, complex instruction set computer, और एक हमारा होता है रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर। ठीक है, तो कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट में इंस्ट्रक्शन जो है वो थोड़े टाइम लेते हैं एग्जीक्यूशन के लिए। ठीक है, बाकी डिटेल आप इसके लेक्चर ऑडियो में जरूर देख लेंगे। एंड रिस्क जो है वो रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर होता है, जिसमें इंस्ट्रक्शन जो है एग्जीक्यूट होने में बहुत कम समय लेता है। तो इसमें जो हमारा ये ऑप्शन कह रहा है the computer architecture aimed at reducing the time, ठीक है, यानी टाइम कम लेना एग्जीक्यूशन ऑफ इंस्ट्रक्शन, तो क्या होगा, RISC, reduce instruction set computer, इसका फुल फॉर्म होता है। Which table handle store the address of the interrupt handling subroutine, ठीक है, which table handle, कौन सा ऐसा टेबल है जो एड्रेस के इंटरप्टिंग हैंडलिंग में काम करता है, जो सब रूटीन में काम आता है। ठीक है, जब टेबल, अ, अ, क्रिएशन होता है एड्रेसिंग में, अ, फ्रेम्स का क्रिएशन, पेज टेबल का क्रिएशन, इंटरप्शन जब आता है डेटा का, तो उसमें सब रूटीन में उसे कौन, अ, इ-, इ-, मदद करता है, हैंडल करता है, तो उसका जो ऑप्शन है वो interrupt vector table, vector table नहीं होगा, सिंबल लिंक टेबल नहीं है, नन ऑफ द एबव यहाँ पे दिया हुआ है, तो नन ऑफ द एबव भी नहीं होगा। तो इसमें क्या होगा, interrupt vector table. Vector table चूँकि यहाँ पे सब रूटीन का दे रहा है, तो सब रूटीन में वेक्टर टेबल नहीं है, प्लस इंटरप्ट भी दे रहा है, तो इंटरप्ट और वेक्टर टेबल दोनों साथ मिलके ये काम करेंगे। ओके, सिंबॉलिक लिंक टेबल नहीं है, सिर्फ सिंबल का काम नहीं है कि बस एक सिंबल दिए और हमारा एड्रेसिंग, अ, का काम हमारा होने लगा एंड हैंडलिंग काम होने लगा। यहाँ पे इंटरप्ट वेक्टर टेबल, चूँकि यहीं पे इसका आंसर हमारा पता चल जा रहा है, इंटरप्ट है, हैंडलिंग सब रूटीन है, तो सब रूटीन में वेक्टर टेबल का काम आता है एंड इंटरप्ट है तो इसलिए इंटरप्ट वेक्टर टेबल। वन का I, the situation wherein the data of operand are not available is called. The situation where data का जो ऑपरेंड है कब किसमें अवेलेबल नहीं होता है, ठीक है, तो अवेलेबल डेटा का ना होना, ये हमारा स्टॉक में तो डेटा हमारे रहते ही हैं, क्योंकि कलेक्शन ऑफ प्रोसेसिंग हमारा रहेगा ही। डेडलॉक तो प्रोसेस के, अ, अनुसार ही वो डेडलॉक सिचुएशन में जाते हैं। इंस्ट्रक्शंस मोर देन इंस्ट्रक्शंस को लेना ही डेडलॉक में वहां पे प्रोसेस वो काम करता है। स्ट्रक्चरल हजार्ड, यहाँ पे एक पाइपलाइनिंग का कंसेप्ट यहाँ पे आ जाता है, तो more than one pipeline, more than one instructions को कैसे हम हैंडल करेंगे। तो डेटा हजार्ड जो है हमारा, ये यहाँ पे सही आंसर होगा, क्योंकि डेटा का operand, data of operand are not available, किसमें नहीं है, तो डेटा हजार्ड में ये काम नहीं होता है, ठीक है। Where in data operand are not available, तो डेटा हजार्ड, डेटा हजार्ड का इंस्ट्रक्शन या डिपेंडेंसी या फिर वर्क प्रोफाइल पाइपलाइनिंग के में होता है। ओके, तो लास्ट हमारा जो वन का जे है, the DMA controller has register. तो डीएमए कंट्रोलर में कितने रजिस्टर्स होते हैं, तो टू होते हैं। तो यहाँ पे ये टू रजिस्टर्स इसके होते हैं। Dynamic memory allocation controller, dynamic memory, direct memory access, इसमें दो आपका रजिस्टर इसके साथ इनबिल्ड होते हैं, जो कि रन टाइम में या मेमोरी को डायरेक्ट एक्सेसिंग में मदद करता है। ओके, तो ऑब्जेक्टिव सेक्शन को देखा, टोटल दस ऑब्जेक्टिव हमारा इसमें है, जहां पे हम इस चीज को टोटल दस ऑब्जेक्टिव को हैंडल करके देख के, और इसमें से ज्यादातर ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं कि एज अ क्वेश्चंस दूसरे तरीके से पूछे, लेकिन ऑप्शंस आपका यही रहेगा, ये भी पॉसिबिलिटी है। एंड कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो रिपीट हो सकते हैं या नहीं भी हो सकते हैं। तो जैसे आपका पहला नंबर क्वेश्चंस में भी रिपीट हो सकता है, डीएमए को इसको दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है। तो ये सब क्वेश्चंस हैं कुछ ऐसे जो आ सकते हैं, तो इस पे ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट पार्ट में हम इसके लॉन्ग क्वेश्चंस पे चलेंगे। तो लॉन्ग क्वेश्चंस क्वेश्चन नंबर टू से हमारा स्टार्ट होगा। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो हम पार्ट है वो हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट सेक्शन इसका, जो कि टू से क्वेश्चन नंबर दो से टोटल हमारा नाइन तक हमारा रहेगा। ओके, तो नाइन तक में क्वेश्चन इसका हम सेकेंड पार्ट हम, हम उसमें स्टार्ट करेंगे। चलिए फिर देखते हैं हम PYQ 2022 computer organization and architecture का सेकेंड नंबर पार्ट टू को।